लास्ट क्लास में हमने किया था प्रिंटर के टाइप्स, जो कि जनरल मैंने बताई थी डेफिनेशन की Impact और Non-impact printer क्या होते हैं। अब उनके कुछ जनरल फीचर्स, ताकि हम आगे फर्दर टाइप्स करेंगे Impact की और Non-impact की, तो उनके लिए कुछ जनरल फीचर पता होना चाहिए कि Impact printer के ये जितने भी प्रिंटर हैं Impact, उनके सबके जनरल फीचर्स ये हैं, मतलब ये फीचर्स हम उनमें भी लिख सकते हैं। तो पहले बताया था Impact printer वो होता है जो पेपर के साथ डायरेक्ट टकरा के वो डिवाइस काम करती है। तो physical contact with paper to print, मतलब प्रिंटिंग मशीन का और पेपर का डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होता है, एक दूसरे से टकरा के फिर काम करती हैं। ये मशीनें सस्ती पड़ती हैं, जहाँ बहुत ज़्यादा प्रिंटिंग का काम होता है, क्योंकि सस्ती हैं वहाँ पे ये काम आती हैं ये मशीनें। आवाज़ थोड़ी ज़्यादा करती हैं, तुमने देखा होगा टाइपराइटर जब काम करता है तो खटखट की आवाज़ आती है। हाई टेम्परेचर मतलब कहने का है कि गर्मी में, ज़्यादा सर्दी में, नमी में ये मशीनें काम कर सकती हैं। तो उन्होंने देखा है एक बॉक्स सा होता है, उसको रख के बस किसी भी मौसम में हम काम कर सकते हैं। स्पीड इनकी थोड़ी कम होती है, क्वालिटी ऑफ प्रिंटिंग भी इतनी अच्छी नहीं होती है, और जहाँ पर बल्क प्रिंटिंग मतलब बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रिंटिंग का काम होता है वहाँ ये इस्तेमाल होती हैं। इस तरह Non-impact printer जो कि आजकल काम करते हैं, उनका आपस में फिजिकल कांटेक्ट तो नहीं होता डिवाइस का और पेपर का, लेकिन वो मशीनें कॉस्टली पड़ती हैं। स्पीड उनकी बहुत अच्छी है, देखभाल की ज़रूरत पड़ती है उन मशीनों को, मतलब धूल मिट्टी से, नमी से बचा के रखना पड़ता है। क्वालिटी प्रिंटिंग की काफ़ी अच्छी देते हैं, कलर्ड प्रिंटिंग भी हो सकती है, ब्लैक एंड वाइट भी हो सकती है, बारीक लाइनें हैं वो अच्छे से प्रिंट होती हैं, दिखती हैं साफ। अलग-अलग तरह की राइटिंग स्टाइल्स में अलग-अलग साइज़ में लिख सकते हैं हम, और ड्राइंग भी प्रिंट कर सकते हैं, उनकी प्रिंटिंग भी बहुत अच्छी क्वालिटी की आती है। ये तो हमने किया प्रिंटर के बारे में कुछ जनरल फीचर्स Impact और Non-impact printer के बारे में। अब इनकी Impact printer की कैटेगरी में कौन-कौन सी टाइप्स आती हैं, Non-impact की में कौन-कौन सी आती हैं, वो कराने से पहले, वो मैं सबसे लास्ट क्लास में कराऊंगी, वो कराने से पहले मैं कुछ जनरल आउटपुट डिवाइसेस जैसे कि मॉनिटर है, स्पीकर है, इनके बारे में नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। और लास्ट क्लास में फिर हम प्रिंटर की टाइप स्टार्ट करेंगे, क्योंकि उसमें वो थोड़ा लेंदी टॉपिक है, उसमें चार पांच वीडियो बनानी पड़ेंगी।